शुरू करते हैं अपने हंड्रेड क्वेश्चन की ये सीरीज जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये स्कोरिंग क्वेश्चन है। मतलब जब भी आप कंप्यूटर का एग्जाम देंगे तो ये आपके नंबर्स को स्कोर करने में बहुत हेल्प करेंगे। तो अब जो पहला क्वेश्चन है वो है, दो स्टोरेज डिवाइस में डेटा मूव या कॉपी करने की जो प्रोसेस होती है उसे क्या कहते हैं? तो बहुत सिंपल है, इसे डाटा ट्रांसफ़र करना कहते हैं। अब अगला, वेब पेज डिज़ाइनिंग में जो सी एस एस होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो सी एस एस का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। अब I P network पर ऑडियो और वीडियो को भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? तो ये होता है R T P. R T P का पूरा फुल फॉर्म क्या होता है? Real time transport protocol. Okay, real time transport protocol. अब जो अगला क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर सुरक्षा में कंप्यूटर सिस्टम में संग्रहित किए गए डाटा से पासवर्ड को प्राप्त करने की प्रक्रिया किसके नाम से वर्णित होती है? तो ये कहलाती है पासवर्ड क्रैकिंग। मतलब आप पासवर्ड को क्रैक करके और कंप्यूटर में जो भी आपका जो डाटा है सेव किया गया है, यदि आप पासवर्ड क्रैक कर देते हैं तो आप उस स्टोर डाटा को एक्सेस कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन जो है वो है विंडो ओएस मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम में अंतर्निहित सॉफ्टवेयर, मतलब जो ऑलरेडी उसके इंटरनली इंस्टॉल्ड होता है, जो कि आपके मालवेयर का पता लगाता है उसे और हटाने का भी प्रयास करता है, वो किस रूप से जाना जाता है? तो ये कहलाता है विंडो डिफेंडर। अब इसमें ध्यान देने वाली बात ये है कि इसमें पूछा गया है विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में अंतर्निहित, मतलब जो उसके ऑलरेडी पहले से इंस्टॉल्ड है, तो वो होता है विंडो डिफेंडर। वहीं यदि आप वायरस वगैरह को या मालवेयर को हटाने के लिए एक्सटर्नली कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो वो कहलाएगा एंटीवायरस। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कौन सा संयोजन फॉर्मेट सेल विकल्प को ओपन करता है? तो सिंपल कंट्रोल प्लस वन को कीजिए तो आपके सेल का जो फॉर्मेट सेल है उसके विकल्प को ये ओपन कर देगा, यानी उस ऑप्शन को ओपन कर देगा। अब कौन सा एक मानक नेटवर्क प्रोटोकॉल क्लाइंट और सर्वर के बीच फाइलों को हस्तांतरण मतलब ट्रांसफ़र करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये कहलाता है F T P. F T मतलब फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। फ्रेंड्स, ये जो फुल फॉर्म आ रहे हैं क्वेश्चन के बीच में ये बहुत इंपॉर्टेंट है और लगभग हर कंप्यूटर से रिलेटेड एग्जाम में ये पूछे ही जाते हैं, तो आप इनको ज़रूर याद कर लीजिएगा। तो एफ टी क्या होता है? File transfer protocol. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द एक्स एम एल का संक्षिप्त रूप क्या है? तो इसका जो संक्षिप्त रूप है वो है एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। अब next question, world wide web मतलब डब्ल्यू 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 जो शब्दावली होती है उसमें श्रेणी और उपश्रेणी के रूप में वेबसाइटों के एक संग्रह को अधिकतर किस रूप में जाना जाता है? तो बहुत सिंपल है, ये वेब डायरेक्टरी के रूप में जाना जाता है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरनेट पर एक स्थानीय कंप्यूटर से वेब सर्वर पर डाटा भेजने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ये अपलोडिंग कहलाती है। फॉर एग्जांपल, जैसे मान लीजिए आप फेसबुक का ही यूज़ करते हैं और आपने कोई पिक्चर को डाउनलोड किया, आपकी खुद की पिक्चर को आपने उसमें अपलोड किया है जिसमें आपको लाइक वगैरह और कमेंट वगैरह मिलते हैं, तो ये टेक्निक जिसमें आप खुद से कंप्यूटर के सर्वर में किसी चीज़ को, डाटा को भेजते हैं, वो अपलोडिंग कहलाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, वह डाटा जो अन्य डाटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है मेटा डाटा कहलाता है। Very simple. अब नेक्स्ट क्वेश्चन, एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट मार्जिन के सेटअप को के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? तो पेज सेटअप। आप पेज सेटअप के माध्यम से उसका मार्जिन वगैरह, हेडर वगैरह, ये सब चीज़ों को आप सेटअप कर सकते हैं। अब पूर्व निर्धारित पेज लेआउट, फॉन्ट, मार्जिन और स्टाइल वाला एक वर्ड डॉक्यूमेंट किसके रूप में जाना जाता है? तो ये टेम्पलेट के रूप में जाना जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सुपर स्क्रिप्ट बनाने के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो इसके लिए आप control plus shift plus plus का यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड, जिस क्वेश्चन में प्रैक्टिकल करने की ज़रूरत है तो आप प्रैक्टिकल करके ज़रूर देखिएगा, क्योंकि एक बार आप प्रैक्टिकल कर लेंगे तो आप उस क्वेश्चन को और उसके आंसर को ता उम्र नहीं भूलेंगे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम इफ फंक्शन क्या करता है? तो एक्चुअली सम मतलब जोड़ना, इफ मतलब यदि, तो एक कंडीशन, एक शर्त के आधार पर जो सेल होते हैं उसमें जो वैल्यूज़ होती है उनको ऐड करता है, उनको जोड़ता है। अब वी लुकअप फंक्शन ये क्या करता है? तो ये उससे रिलेटेड अभिलेख या संबंधित अभिलेख को फाइंड आउट करता है। अब व्यंजक इक्वल टू अपर और ब्रैकेट में डबल कोट में एक्सेल कौन सा मान प्रदान करता है? तो ये एक्सेल के मान को प्रदान करता है। अब खालिस्तान विकल्प उपयोगकर्ता को देखने और बुनियादी प्रणाली सेटिंग्स में हेरफेर करने की अनुमति देता है। तो कंट्रोल पैनल, आप कंप्यूटर में अगर आपको कोई चेंजेस करना है तो आप बहुत सिंपल है, आप कंट्रोल पैनल में जाइए और उसमें बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, आप उसके माध्यम से उसमें सेटिंग्स को अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न भौतिक स्थानों में संग्रहित फाइलों को आधुनिक या अपडेट रखने की विधि को क्या कहते हैं या किस रूप से जाना जाता है? तो ये फाइल सिंक्रोनाइजेशन के रूप में जाना जाता है। इसका अगर मैं एक बहुत सिंपल एग्जांपल दूं तो यदि आपके पास जो आपका स्मार्टफोन है और उसमें आपने ईमेल वगैरह को एक्सेस कर रखा है तो आप देखिए जैसे ही आप नेट को ऑन करते हैं तो वो आपकी मेल को सिंक्रोनाइज करके और जो भी इनबॉक्स में जो भी आपकी मेल्स वगैरह आती है वो उन्हें दिखा देता है। दूसरा जो नोटिफिकेशंस वगैरह आते हैं वो भी सिंक्रोनाइजेशन का ही एक पार्ट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंडोज़ हेल्प डॉक्यूमेंट को देखने के लिए कौन सा माइक्रोसॉफ्ट ब्राउज़र का उपयोग किया जाता है? तो win help thirty two dot E X E, ये विंडोज़ का है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कि फिल इन द ब्लैंक्स या खाली स्थान आधिकारिक तकनीकी दस्तावेज का एक पुस्तकालय है जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ डेवलप करने वाले डेवलपर्स के लिए प्रयोजित किया गया है। तो ये है M S D N, M S D N. अच्छा, इसका पूरा नाम क्या है एम एस डी एन का? इसका पूरा नाम है Microsoft developer network. Yes, Microsoft developer network.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डेस्कटॉप कंप्यूटर पर पेज लेआउट टेक्निक का यूज़ करके आप जो उसके डॉक्यूमेंट है उसको बना सकते हैं, उसको प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो ये सारी जो प्रक्रिया है या प्रोसेस है ये किस रूप में जानी जाती है, तो ये कहलाता है डेस्कटॉप पब्लिशिंग, जिसके माध्यम से आप किसी पेज के लेआउट को या बहुत सारे काम आप डेस्कटॉप पब्लिशिंग के माध्यम से कर सकते हैं। तो इसे कहते हैं डेस्कटॉप पब्लिशिंग। अब एम एस ऑफिस में जो ओ डी एफ का फुल फॉर्म क्या होता है, तो एम एस ऑफिस में ओ डी एफ का फुल फॉर्म होता है ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान द्वारा डेस्कटॉप पर कहीं भी राइट क्लिक करके आप कंप्यूटर के बैकग्राउंड में चेंजेस कर सकते हैं, तो ये कहलाता है पर्सनलाइज। यानी आप किसी डेस्कटॉप में राइट क्लिक कीजिए तो आपको पर्सनलाइज जो ऑप्शन है वो दिख जाएगा, उसके माध्यम से आप अपना जो डेस्कटॉप का बैकग्राउंड है आप उसको चेंजेस कर सकते हैं, आइकॉन्स वगैरह को भी चेंजेस कर सकते हैं। ये सारी फैसिलिटीज़ जो है पर्सनलाइज के अंदर आपको मिल जाएगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम चालू होता है तो उस समय कौन सा मोड है जो उसकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, या कौन सा मोड है जो समस्या के निदान और निवारण के लिए उपयोग किया जाता है, तो ये होता है सेफ मोड। अब नॉर्मली आप जब भी सिस्टम को ऑन कीजिए, या मैं खुद जब अपने सिस्टम को ऑन करता हूँ तो मैं हमेशा F5 और F8 button को प्रेस करता हूँ, तो जिससे मेरा सिस्टम जो है बहुत ईजिली ऑन हो जाता है। तो इसमें जो F8 button होती है वो आपके सिस्टम को सेफ मोड में ऑन होने के लिए ऑन करने देती है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, विंडो सिस्टम में एक छोटी सी विंडो जो उपयोगकर्ता को जानकारी और एक प्रतिक्रिया देने के लिए संकेत देती है किस रूप में जानी जाती है, तो ये कहलाता है डायलॉग बॉक्स। अब सार्वजनिक रूप से निजी संदेश को पढ़ने से रोकने के लिए निर्माण और विश्लेषण प्रोटोकॉल द्वारा सुरक्षित संसार संचार के लिए तकनीक के अध्ययन को सही ढंग से परिभाषित करना क्या कहलाता है, तो this is called cryptography, ये क्रिप्टोग्राफी कहलाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राफिक टैबलेट पर कंप्यूटर स्क्रीन या मोबाइल उपकरण को इनपुट कमांड देने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, तो बहुत सिंपल, हम स्टाइलस का यूज़ करते हैं। एक पेन की तरह होता है जिसके माध्यम से आप कंप्यूटर स्क्रीन हो गया या ग्राफिक्स टैबलेट हो गया या मोबाइल उपकरण वगैरह, उसमें आप इनपुट दे इनपुट दे सकते हैं। अब छवि मतलब इमेजेस और चेहरा फेस डेटाबेस से चयनित चेहरे की विशेषताओं की तुलना करने की तकनीक को क्या कहते हैं, तो ये होता है फेस रिकॉग्निशन सिस्टम, चेहरा पहचान प्रणाली। नॉर्मली आपने तो देखा ही होगा, अभी ये फीचर्स जो है मोबाइलों में भी आ गया है, जिसके माध्यम से आपका मोबाइल अनलॉक होता है। नॉर्मली बहुत से जो बड़े-बड़े ऑफिसेज होते हैं, जब कोई बहुत ही आ, कहना चाहिए संवेदनशील जो डाटा होता है उसको अगर आपको मतलब एक्सेस देना है किसी खास व्यक्ति को, तो वो आप आ, उसमें फेस रिकॉग्निशन सिस्टम के द्वारा ही उसमें एक्सेस दिया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा प्रोग्राम निर्देशों को एक मशीन भाषा में पूर्व संकलन किए बिना निष्पादित करता है, तो ये इंटरप्रेटर कहलाता है। ये इंटरप्रेटर होता है जो मशीन भाषा में पूर्व संकलन किए बिना इसको निष्पादित करने देता है।
अब यदि आपको लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में एक फ़ाइल को बनाना है तो आपको कौन सी कमांड उपयोग करनी होगी? कैट, सी ए टी, कैट। वहीं अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिक्स सेल से चलाने के लिए बनाए गए कंप्यूटर प्रोग्राम को किस नाम से जाना जाता है? तो यूनिक्स सेल में चला को चलाने के लिए बनाए गए कंप्यूटर प्रोग्राम को सेल स्क्रिप्ट के नाम से जाना जाता है। अब डॉस मतलब डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम और इस तरह के दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम में जो शब्द सी एल आई है वो क्या कहलाता है या इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है कमांड लाइन इंटरफेस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विद्युत परिपथ यानी इलेक्ट्रॉनिक जो सर्किट या सॉफ्टवेयर जो वीडियो को संपीड़ित या असंपीड़ित करता है वो किस रूप से जाना जाता है? तो ये वीडियो कोडेक होता है। अब पूर्व निर्धारित स्थिति छिद्रों की उपस्थिति या अनुपस्थिति के द्वारा प्रस्तुत डिजिटल जानकारी युक्त एक कठोर कागज़ के टुकड़े को क्या कहते हैं? तो ये पंच कार्ड होता है। एक्चुअली ये पुरानी टेक्निक है जिसमें पंच कार्ड का यूज़ करके लोगों की अटेंडेंस लगाई जाती है। और आज भी मैंने तो अपनी आँखों से देखा है कि जब आप महाराष्ट्र में यदि किसी बस में आप सफ़र करते हैं तो वहाँ पर जो टिकट दी जाती है तो वो टिकट जितने रुपए की होती है उतने रुपए में एक पंच कर दिया जाता है, एक छेद बना दिया जाता है या एक सर्किल टाइप का पंचिंग के माध्यम से बना दिया जाता है। तो ये भी पंच कार्ड का ही एक एग्जाम्पल है। वैसे नॉर्मली पंच कार्ड पुरानी टेक्निक है जिसमें अटेंडेंस को लगाने के लिए इसका यूज़ किया जाता था। अब बाइनेक, बाइनेक का पूरा नाम मतलब खालिस्तान सही ढंग से बाइनेक का वर्णन करता है तो बाइनेक का पूरा नाम है बाइनरी ऑटोमेटिक कंप्यूटर। अब खालिस्तान सीपीयू और अन्य उपकरणों के बीच डाटा के प्रवाह का निर्देशन करता है तो ये होती है कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट ही है जो आपका सीपीयू मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और जो दूसरे उपकरण हैं जो आपने कंप्यूटर से या सीपीयू से कनेक्ट किए हैं उनके बीच में डाटा को या इंफॉर्मेशन को शेयर करता है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खालिस्तान एक कंप्यूटर से इनपुट और आउटपुट श्रव्य संकेत मतलब आवाज़ को प्रदान करता है तो साउंड कार्ड होता है, साउंड कार्ड होता है जो आवाज़ को जनरेट करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है एस एस एल द्वारा सुरक्षित एस एम टी पी कनेक्शनों को क्या कहा जाता है? तो सबसे पहले तो आपको एस एस एल का पूरा पूरा नाम जाना चाहिए चाहिए। तो जो एस एस एल का पूरा नाम है वो होता है सिक्योर सॉकेट लेयर, ओके। और जो एस एम टी पी होता है वो होता है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो इसके जो कनेक्शन होते हैं उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं एस एम टी पी एस। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनचाहे ईमेल के लिए प्रयुक्त शब्द क्या होता है? तो ये कहलाता है स्पाम, स्पाम की कैटेगरी में आते हैं। अब एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो एच टी एम एल का जो फुल फॉर्म है वो होता है hyper text text markup language. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है मालवेयर से आप क्या समझते हैं? तो यह एक दुर्भावनापूर्ण मालिशियस सॉफ्टवेयर होता है, यानी एक प्रकार का वायरस होता है जिसको आपको आप मालवेयर के नाम से भी जान सकते हैं, जो कि एक्चुअली आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाने के लिए बनाया जाता है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट में क्या शामिल होता है? तो एक इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट मतलब एक्सेल सीट, उसमें आपको क्या मिलेगा? रोज़ मिलेंगी, हॉरिजॉन्टल लाइन, फिर कॉलम मिलेंगे, वर्टिकल लाइन और सेल, जहाँ पर रोज़ और कॉलम मिलकर एक डब्बा जैसा बनता है वो होता है सेल। तो एक इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट या एक्सेल सीट में आपको रोज़, कॉलम एंड सेल्स ये तीनों ही चीज़ें मिलेगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, याहू, गूगल एंड इन्फोसीक क्या है? तो इन ये जो है ये सर्च इंजन है जिसके माध्यम से आप किसी वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द साटा का अर्थ क्या होता है? तो साटा जो होता है वो होता है सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, ये इसका फुल फॉर्म है। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन, आप जीएसएम मोबाइल फ़ोन में किसी सिम का किसी भी सिम का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी वजह है कि मोबाइल में ग्लोबल जो टेक्निक वो यूज़ होती है, यानी वैश्विक प्रणाली यूज़ होती है जिसके माध्यम से आप किसी भी सिम का यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आइकॉन को खालिस्तान करके आप अपने डेस्कटॉप पर मूव कर सकते हैं, तो ये कहलाता है ड्रैग। एक्चुअली आप किसी आइकन पे आपका माउस लेकर जाइए, फिर लेफ्ट क्लिक को दबाकर उसको दबाए हुए या प्रेस किए हुए आप यहाँ से वहाँ करेंगे तो ड्रैग कहलाता है। और यदि आप उस आइकॉन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाकर छोड़ देते हैं तो वो ड्रॉप कहलाता है। इस एक्शन को ड्रैग एंड ड्रॉप बोलते हैं, पर यहाँ पर खाली मूव करने के लिए बोला गया है तो ये कहलाएगा ड्रैग। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, C R T, L C D, T F T and L E D किसके प्रकार हैं? तो ये एक्चुअली मॉनिटर है। पहले सी आर टी आता था, डब्बा, कैथोड रेज ट्यूब बोलते थे, फिर एल सी डी आ गया, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, आजकल एल ई डीज़ का ज़माना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो प्रिंटर की स्पीड होती है यानी गति, उसको मापने के लिए कि, किसका उपयोग किया जाता है? तो ये होता है सी पी एम या फिर एल पी एम या फिर P P M, page per minute. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप बहुत सारे पर्सनल कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं तो इसका अर्थ है आप नेटवर्क विकसित कर सकते कर रहे हैं। तो जी हाँ, जब भी कहीं दो या दो से अधिक कंप्यूटर को हम कनेक्ट करते हैं तो उसे नेटवर्क कहते हैं। अब ये कनेक्ट करने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए? आपको एक मीडियम चाहिए, मीडियम मतलब वायर या वायरलेस। उसके अलावा आपको एन आई सी चाहिए होता है नेटवर्क बनाने के लिए। एन आई सी मतलब नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, जिसके माध्यम से आप नेटवर्क बना सकते हैं। पर यहाँ पर पूछा गया है बहुत सारे कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं, मतलब आप नेटवर्क बना रहे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आपको एक वर्ड डॉक्यूमेंट में फुटनेट को, फुटनेट नोट को जोड़ना है तो आप किस मेनू में जाएंगे? बहुत सिंपल है, आप रेफरेंसेस में जाना पड़ेगा, जिसके माध्यम से आप फुट नोट को जोड़ सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक एफ टी पी प्रोग्राम का उपयोग कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? आप इंटरनेट सर्वर से और इंटरनेट सर्वर पर फाइल ट्रांसफ़र कर रहे हैं। वैसे भी एफ टी का पी का पूरा नाम क्या है? File transfer protocol. तो इसका आंसर आपको क्वेश्चन में ही मिल जाएगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस प्रोग्राम या सर्विस का नाम क्या है जो ईमेल संदेश देखने की सेवा प्रदान करता है? ये ईमेल क्लाइंट कहलाता है। अब राउटर किसके समान कार्य करता है? तो राउटर एक ब्रिज के समान कार्य करता है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो किसी ऑफिस में अलग-अलग कंप्यूटर को जोड़ने के लिए खालिस्तान यंत्र का उपयोग करना चाहिए, तो एक्चुअली ये हब कहलाता है, हब का यूज़ करते हैं। इसका भी एक डिटेल चैप्टर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पाम क्या होता है? तो एक्चुअली स्पाम एक इलेक्ट्रॉनिक जंक मेल होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, एक उपकरण जो दो नेटवर्क को एक साथ जोड़ता है क्या कहलाता है? ब्रिज कहलाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, यूज़र के कंप्यूटर से सर्वर पर फाइल ट्रांसफ़र करना क्या कहलाता है? अपलोडिंग कहलाता है। अभी हमने पहले भी क्वेश्चन को इसी तरह देखा है, मतलब आप खुद के द्वारा कंप्यूटर के सर्वर में यदि कोई फाइल को ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो इसका मतलब आप अपलोड कर रहे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट का प्रयोग, इंटरनेट खालिस्तान का प्रयोग करता है, तो इंटरनेट एक्चुअली पैकेट स्विचिंग का प्रयोग करता है। अब पैकेट स्विचिंग क्या होती है? तो जैसे मैं आपको बताऊं, मान लीजिए आपने कोई इमेज को व्हाट्सएप के माध्यम से अपने किसी फ्रेंड को भेजा, तो एक्चुअली वो इंटरनेट क्या करता है, पहले इंटरनेट उस इमेज को टुकड़ों में बांट देगा, टुकड़ों में बांट के उन टुकड़ों को ट्रांसफ़र करेगा, और जिसे पैकेट स्विचिंग कहते हैं। फिर जब वो दूसरा जो है के पास जाएगी, दूसरे यूज़र के पास, तो वो फिर उसका एक कंप्लीट फॉर्म बनाकर दे देगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारे लॉजिकल कार्य किसके द्वारा किए जाते हैं? तो ये किए जाते हैं ए एल यू के द्वारा। ए एल यू मतलब अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल भेजते समय खालिस्तान लाइन आपको संदेश प्राप्तकर्ताओं को जोड़ने की सेवा प्रदान करता है, तो ये होता है सी सी। सी सी मतलब कार्बन कॉपी। इसके माध्यम से आप जितने भी चाहें यूज़र को ऐड करके और अपना मेल एक ही समय पे बहुत सारे लोगों को भेज सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ऐसी टेक तकनीक जो रेडियो फ्रिक्वेंसी को टाइम स्लॉट में विभाजित करती है क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है T D M A. T D M A मतलब टाइम डिवीज़न मल्टीपल एक्सेस, ये होता है टी डी एम ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, दो तरफा वीडियो फ़ोन बातचीत किसके द्वारा की जाती है? तो ये किया जाता है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज में जिस शब्द पर, पर क्लिक करने से दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हाइपर लिंक कहते हैं। अब वेब पेज में मान लीजिए आपने कोई वेब पेज ओपन किया और उसमें आ, कोई वर्ड है, मान लीजिए आपका नाम लिखा हुआ है, मान लीजिए जैसे मेरा नाम ब्रिजेश है तो मेरा नाम लिखा हुआ है ब्रिजेश। अब यदि आप उसको क्लिक करते हैं तो दूसरा कोई पेज ओपन होगा, तो एक्चुअली मैंने अपने नाम ब्रिजेश में हाइपर लिंक लगा रखा है। हाइपर लिंक मतलब जैसे आप ब्रिजेश पर क्लिक करेंगे तो ब्रिजेश कौन है, इसका क्वालिफिकेशन क्या है, इसको मैं हाइपर लिंक करके एक अलग डॉक्यूमेंट में अपनी सारी डिटेल को रख दूंगा और उसको हाइपर लिंक कर दूंगा। हाइपर लिंक को करने के लिए जो शॉर्टकट कीज़ होती है वो कंट्रोल प्लस के होता है, मतलब आप ब्रिजेश को सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस के कीजिए तो वो हाइपर लिंक से कनेक्टेड हो जाएगा और जब भी आप उसको क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करेंगे तो वो ब्रिजेश की सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे देगा। इस तरह आप किसी भी वेब पेज में किसी भी शब्द को या आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी शब्द को हाइपर लिंक कर सकते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर सर्वर को क्या कहा जाता है? तो इंटरनेट पर सर्वर को होस्ट कहा जाता है। होस्ट मतलब जो आपको जानकारी प्रदान कर रहा है। वहीं क्लाइंट, क्लाइंट मतलब जो जो जानकारी ले रहा है। जैसे मैं यदि इंटरनेट पर कार्य करता हूँ तो इंटरनेट मेरे लिए होस्ट हो गया, जिससे मुझे जानकारी मिल रही है, और मैं उसके लिए क्लाइंट हो गया जो जानकारियाँ ले रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर में ईमेल, टेक्स्ट, साउंड, एनिमेशन आदि होते हैं, जबकि ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर में केवल इमेजेस होती है। बहुत सिंपल है, मल्टीमीडिया में ऑडियो, वीडियो, इमेज, टेक्स्ट सब कुछ होता है, जबकि जो ग्राफिक्स एप्लीकेशन एक सॉफ्टवेयर होता है उसमें सिर्फ इमेजेस ही दिखाई जाती हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ड में सिंबल पर खाली स्थान पर उपलब्ध होते हैं। तो वर्ड में सिंबल इंसर्ट मेनू में होते हैं। आप इंसर्ट मेनू में जाइए और जो भी सिंबल आपको चाहिए आप उसमें से एक्सेस कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, OSI रेफरेंस मॉडल में कितनी लेयर होती हैं? तो सबसे पहले तो OSI को जानना चाहिए। OSI क्या होता है? तो एक्चुअली OSI का पूरा नाम है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। अब इसमें कितनी लेयर होती है? तो इसमें सात लेयर होती हैं। वो सात लेयर कौन-कौन सी होती हैं यदि मैं आपको बताऊं तो होती है उसमें application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer and physical layer. Okay, अब इसमें भी आपकी जो एप्लीकेशन लेयर, प्रेजेंटेशन लेयर और जो सेशन लेयर होती है ये होती है सॉफ्टवेयर लेयर। जो ट्रांसपोर्ट लेयर होती है वो इस OSI रेफरेंस मॉडल का हार्ट होता है, और बाकी जो बची आपका network layer, data link layer और फिजिकल लेयर, ये होती है हार्डवेयर लेयर। ओके, तो ऐसा OSI मतलब ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, इसमें सात लेयर होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, USB को पोर्ट्स के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है, इसका उपयोग खालिस्तान के लिए होता है। तो एक्चुअली कंप्यूटर में जो बाहरी उपकरण होते हैं, बाहरी उपकरण मतलब जैसे प्रिंटर को जोड़िए, आप साउंड सिस्टम को जोड़िए या इस तरह की दूसरी जो चीज़ों को आप जोड़ेंगे तो वो USB पोर्ट के माध्यम से ही होगा। तो USB का यूज़ कंप्यूटर में बाहरी उपकरणों को जोड़ने के लिए किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइल डिलीट करने के बाद कहाँ भेज दी जाती है? तो जब भी आप किसी फाइल को कंप्यूटर से डिलीट करते हैं तो वो सबसे पहले रिसाइकिल बिन में जाती है। वहीं यदि आप शिफ्ट प्लस डिलीट करेंगे तो वो फाइल परमानेंटली डिलीट हो जाएगी, मगर यहाँ पर सिंपल डिलीट करने के बाद पूछा जा रहा है तो सिंपल डिलीट करने के बाद वो फाइल रिसाइकिल बिन में जाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान सर्वर नेटवर्क के लिए फाइलों को स्टोर करता है और उन्हें मैनेज करता है। तो फाइल सर्वर, फाइल सर्वर फाइलों को स्टोर करता है और उन्हें मैनेज भी करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंट्रोल प्लस होम क्या करता है? तो कंट्रोल प्लस होम एक्चुअली का आप जब भी किसी डॉक्यूमेंट में टाइप कर रहे हैं तो कंट्रोल प्लस होम को करेंगे तो आपका जो कर्सर है वो डॉक्यूमेंट के एकदम शुरुआत में लेकर आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्ट प्लस टैब क्या करता है? तो ये एक्चुअली एक विंडो से दूसरे विंडो पर स्विच करता है। मान लीजिए आपके सिस्टम में बहुत सारे एप्लीकेशन आपने ओपन कर रखे हैं, जैसे आपने सेटिंग के लिए कंट्रोल पैनल को ओपन कर रखा है, आपने एम एस वर्ड को ओपन कर रखा है, आपने एक्सेल को ओपन कर रखा है, आप इंटरनेट के लिए आपने किसी सर्च इंजन, किसी ब्राउज़र को ओपन कर रखा है। अब आपको एक विंडो से दूसरी विंडो पे जाना है तो सिंपल आप अल्ट प्लस टैब कीजिए तो आप बहुत ही आसानी से, बहुत ही ईजिली एक विंडो से दूसरे विंडो पर स्विच कर जाएंगे। इसका आप प्रैक्टिकल करके देखिएगा, बहुत मज़ेदार है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ टी पी का पूरा नाम जो मूल रूप से क्या है, तो F T P actually file transfer protocol एक नियमों का सेट है जिसके माध्यम से आप फाइल को ट्रांसफ़र करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर लोगों से जुड़ने के लिए आप अक्सर उनके खाली स्थान का उपयोग करते हैं, तो आप उनके ईमेल एड्रेस का उपयोग करते हैं। बहुत सारे, जब भी आप किसी आ, किसी भी साइट पर आपको लॉगिन करना है, आजकल जैसे फेसबुक हो गया तो उसमें आपका ईमेल एड्रेस मांगा जाता है, या आप किसी भी और दूसरे उसमें आपको अगर लोगों से जुड़ना है तो सबसे पहले जो प्रायोरिटी चाहिए वो है ईमेल एड्रेस, जिसके माध्यम से आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, कंप्यूटर पर एक माइक को कार्य करने के लिए उसमें क्या होना चाहिए? उसमें साउंड कार्ड होना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विंडो को आइकॉन बनाने के लिए क्या करना चाहिए? विंडो को मिनिमाइज़ करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप वर्ड फाइल में कंट्रोल प्लस एंटर का उपयोग करते हैं तो आप क्या करना चाहते हैं? एक्चुअली जब भी आप किसी वर्ड फाइल में टाइप कर रहे हैं या कोई कार्य कर रहे हैं और आप कंट्रोल प्लस एंटर को प्रेस करेंगे तो आप सीधा नेक्स्ट पेज पर पहुंच जाएंगे। वहीं आप सिर्फ एंटर को प्रेस करेंगे तो आप नेक्स्ट लाइन में पहुंचेंगे, लेकिन यदि आप कंट्रोल प्लस एंटर को प्रेस करेंगे तो आप सीधा नेक्स्ट पेज में पहुंच जाएंगे या अगले पृष्ठ में पहुंच जाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप कंट्रोल प्लस एफ का उपयोग करते हैं तो आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं? तो आप किसी टेक्स्ट को फाइंड आउट या ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी डॉक्यूमेंट को वास्तव में प्रिंट किए बिना देखना चाहते हैं तो बहुत सिंपल है, आपको प्रिंट प्रीव्यू में जाना पड़ेगा। तो आपका डॉक्यूमेंट प्रिंट होकर किस तरह दिखेगा वो आपको प्रिंट प्रीव्यू के माध्यम से दिख जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कमांड आपको आपको डॉक्यूमेंट सेव करने में मदद करता है? तो सिंपल कंट्रोल प्लस एस कीजिए, आपका डॉक्यूमेंट सेव हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग सिस्टम खाली स्थान में रहता है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क में रहता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑपरेटिंग सिस्टम का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो जो कंप्यूटर के हार्डवेयर होते हैं उनको इफेक्टिवली या मतलब प्रभावी ढंग से यूज़ करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है, यह इसका मेन एम होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, Lotus note one dash two dash three में बनी फाइलों का एक्सटेंशन क्या होता है? तो इसका जो एक्सटेंशन होगा वो होगा डॉट वन टू थ्री। वैसे एक्सटेंशन क्या होता है? किसी फाइल का सरनेम वो एक्सटेंशन होता है जो उस फाइल की पहचान करता है। जैसे अगर आपने कोई एम एस वर्ड फाइल है तो उसका एक्सटेंशन होगा डॉट डी ओ सी या dot D O C X. वहीं कोई पावर पॉइंट की फ़ाइल है तो उसका एक्सटेंशन क्या होगा डॉट पी पी टी, या कोई पी डी एफ फाइल है तो उसका एक्सटेंशन क्या होगा डॉट पी डी एफ। तो एक्सटेंशन जो होता है वो एक प्रकार से सरनेम होता है जो उस फाइल किस टाइप की है उसकी पहचान बताता है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक प्रोसेस विफल हो जाता है तो ज़्यादातर ऑपरेटिंग सिस्टम लॉग फाइल का एरर दिखाते हैं। बहुत सिंपल है। अब next question, mouse and modem जैसे डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए किस पोर्ट का यूज़ किया जाता है? तो सीरियल पोर्ट या यूएसबी पोर्ट, इसके माध्यम से आप माउस या मॉडम को अपने डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए सीरियल पोर्ट या यूएसबी पोर्ट यूज़ में किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंक जेट और लेज़र प्रिंटर किसके उदाहरण है? तो ये एक्चुअली नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के एग्जाम्पल है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लॉटर किस तरह का डिवाइस है? तो प्लॉटर एक आउटपुट डिवाइस है जिसके माध्यम से आप हाई क्वालिटी ग्राफिक्स के चित्रों को प्रिंट आउट में ले सकते हैं या बड़े-बड़े पैम्पलेट्स भी प्लॉटर के माध्यम से बनाए जाते हैं। तो ये एक आउटपुट डिवाइस है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान एक्सेल सीट की सेल में एक फार्मूला का परिणाम है। तो एक्चुअली वैल्यूज़, जब भी आप कोई फार्मूला डालते हैं एक्सेल सीट में तो क्या वैल्यू के रूप में आता है, तो ये इसका आंसर होगा वैल्यू। अब एम एस एक्सेल में यदि आप सम एक फंक्शन कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं आप, शर्तों के या कंडीशन के आधार पर सेल की वैल्यूज़ को आप ऐड करना चाहते हैं या जोड़ना चाहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एम एस वर्ड के उपयोग के दौरान शिफ्ट प्लस एफ सेवन का उपयोग करते हैं तो आप क्या करना चाहते हैं? एक्चुअली हम डिक्शनरी को ओपन करना चाहते हैं या पर्याय शब्दकोश को ओपन करना चाहते हैं और उसकी मदद से हम सही शब्दों का चयन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यू आर एल का अर्थ क्या होता है? तो यू आर एल का जो अर्थ है या पूरा नाम है वो है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, और कहीं-कहीं पर ये यूनिवर्स रिसोर्स लोकेटर भी होता है, बट नॉर्मली इसको यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर बोलते हैं। अब वेबसाइट को देखने के लिए क्या यूज़ कर सकते हैं? तो आप ब्राउज़र का यूज़ करते हैं, जैसे गूगल को, Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, ये सभी जो है ब्राउज़र होते हैं जिनके माध्यम से आप किसी वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए आर पी का फुल फॉर्म क्या है? तो ये एड्रेस रिसोल्यूशन प्रोटोकॉल, ये इसका पूरा नाम है। आप टेक्स्ट मैसेज को बोल्ड, इटैलिक आदि फॉन्ट्स में बदलने के लिए rich text and rich format दोनों का यूज़ करते हैं, जिसके माध्यम से आप टेक्स्ट मैसेज को बोल्ड, इटैलिक आदि फॉन्ट्स में चेंज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीपीएन क्या है? तो वीपीएन एक्चुअली इसका पूरा नाम है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कंट्रोल अल्ट शिफ्ट को क्या कहा जाता है, कौन सी की कहा जाता है? तो ये एक्चुअली मॉडिफायर कीज़ होती हैं, जैसे आपके कीबोर्ड में ए से लेकर जेड तक वो कौन सी अल्फ़ाबेटिकल की हो गई, जीरो से लेकर नाइन तक न्यूमेरिकल कीज़ हो गई, वैसे ही कंट्रोल अल्ट शिफ्ट इन इन कीज़ को मॉडिफायर कीज़ कहा जाता है, या इनके माध्यम से आप मॉडिफाई किसी वर्क को मॉडिफाई कर सकते हैं, तो ये मॉडिफायर कीज़ होती हैं। आप एक गणना या कैलकुलेशन के लिए कौन जिम्मेदार है? तो सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ही जिम्मेदार होता है। अब एक कंप्यूटर के नॉन फिजिकल घटक, मतलब जिनको आप छू नहीं सकते, क्या होते हैं? सॉफ्टवेयर। जिनको हम छू सकते हैं वो हार्डवेयर होते हैं, जिनको नहीं छू सकते वो सॉफ्टवेयर होते हैं। अब एक कुकीज़ क्या संग्रहित करता है? तो ये एक्चुअली उपयोगकर्ता जो यूज़र्स की वेब कनेक्टिविटी की जिम्मेदारी को संग्रहित करता है। जैसे आपके एग्जांपल दूं, आपने गूगल पर कोई सर्च किया किसी चीज़ को, तो वो उसकी जो जानकारी वो कुकीज़ के रूप में स्टोर हो जाती है और इसका और मैं अच्छे से एग्जांपल दूँ, मान लीजिए आपने गूगल में सर्च किया कि मुझे कंप्यूटर के हंड्रेड क्वेश्चन चाहिए, तो आपने एक बार सर्च कर लिया। अगली बार जब भी आप वो आपके जो शब्द जिसको लिखकर आपने इसको सर्च किया है, तो आप जैसे ही computer top hundred question, तो आगे का सारा कंप्यूटर खुद ही टाइप करके या सजेशन में आपको दिखाने लगेगा। तो ये सजेशन जो होता है ये आपकी कुकीज़ की वजह से होता है। तो जो यूज़र्स होता है उसकी वेब कनेक्टिविटी की जानकारी कुकीज़ संग्रहित करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरनेट पर जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर में क्या होना चाहिए? तो हर कंप्यूटर में एक यूनिक आईपी एड्रेस होता है या ये यूनिक आईपी एड्रेस होना चाहिए। दोस्तों ये आपके कंप्यूटर की जो हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज है ये कंप्लीट हो गई है। अब आपको यदि कोई और सब्जेक्ट है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। यदि किसी क्वेश्चन से रिलेटेड और कोई जानकारी चाहिए, कोई आंसर से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स।